नमस्ते बच्चों, आज हमारी कहानी है जादुई जंगल की। यहाँ एक जंगल था जिसमें हर प्राणी अपनी जिंदगी बिताता था। चिड़ियों की झुंड, हाथियों का समूह, शेर की गरज और अन्य जानवरों का समूह दिखाएं। वाराह ध्वनि। हे मित्रों, इस जंगल में एक बहुत ही अनोखा रहस्य छिपा है। जंगल का एक कोना दिखाएं जहां एक वराह अपने मित्रों को बुला रहा है। सिंह ध्वनि। कौन सा रहस्य? वराह। वराह, जंगल के ऊपर एक जादुई परिसर है जिसमें हर प्राणी अपनी ख्वाहिश पूरी कर सकता है। सभी जानवर उत्सुकता से सुनते हैं। मगरमच्छ दिया ध्वनि। पर कहाँ है वो जादुई परिसर? वाराह, यह उस पहाड़ी के पीछे है जिसे हम सभी अनुभव पहाड़ी कहते हैं। सभी प्राणियों का उत्साह दिखाएं। अब सभी प्राणियों का सफर शुरू होता है जो जादुई परिसर की तलाश में निकलते हैं। वे अनेक रोमांचक और जोरदार चुनौतियों का सामना करते हैं। आखिरकार वे अंतिम चुनौती को पार करते हैं और जादुई परिसर में पहुंचते हैं। जादू का परिसर दिखाएं जो आकर्षक और रहस्यमय है। अंत में सभी प्राणियों का खुशी से उत्साहित होते हुए चित्र दिखाएं। जंगल की शांति और सांस्कृतिक धरोहर से लेकर जीवन के साथी और उनके मज़ेदार दोस्त, इस कहानी में हर प्राणी का अपना किरदार है। वहाँ जंगल में एक ऐसा परिसर है जिसे जादुई परिसर कहा जाता है, जो हर प्राणी के सपनों को साकार करने की शक्ति रखता है। प्राणियों की उत्सुकता और साहस के रास्ते में जंगल की छुए गए रहस्यमय रहस्यों को हल करने के लिए उन्हें एक साथ काम करना होगा। प्राणियों की इस यात्रा में वे अपनी आत्मा की खोज करते हैं, एक दूसरे के साथ मिलकर चुनौतियों का सामना करते हैं और अंत में अपने लक्ष्य को प्राप्त करते हैं। इस कहानी के माध्यम से हमें संयम, समर्थन और साझेदारी की महत्वपूर्णता का अनुभव होता है। जब हम साथ मिलकर काम करते हैं तो हम सभी मुश्किलों को पार कर सकते हैं और अपने सपनों को हासिल कर सकते हैं। इस कहानी के माध्यम से हमें यह सीख मिलती है कि जीवन में सफलता प्राप्त करने के लिए हमें संयम और धैर्य का अभ्यास करना चाहिए। इसके अलावा हमें यह भी याद रखना चाहिए कि हमारे सपने सिर्फ हमारे पूरे होते हैं जब हम अपनी मेहनत और उत्साह के साथ मिलकर काम करते हैं। इस जादुई जंगल की कहानी हमें यह याद दिलाती है कि हर प्राणी के पास अद्वितीय गुण हैं और उन्हें समर्थ बनाने की शक्ति हमारे भीतर ही है। यह एक रोमांचक और शिक्षाप्रद कहानी है जो हमें जीवन के महत्वपूर्ण मूल्यों के बारे में सोचने पर मजबूर करती है। जादुई जंगल की कहानी हमें यह भी सिखाती है कि हमें अपने सपनों को पूरा करने के लिए अपने आसपास के लोगों के साथ सहयोग करना चाहिए।
हर प्राणी अपने विशेष गुणों और क्षमताओं के साथ आता है, जो उसे अनूठा बनाता है। इस कहानी में हर प्राणी अपने विशेषताओं को समायोजित करके एक साथ काम करता है, जिससे वे अपने लक्ष्य को प्राप्त कर सकते हैं। यह एक महत्वपूर्ण संदेश है कि हमें दूसरों के साथ सहयोग करने के लिए तैयार रहना चाहिए और उनके विशेषताओं को सम्मान देना चाहिए। इस तरह का सहयोग हमें अपने लक्ष्य की दिशा में तेजी से आगे बढ़ने में मदद कर सकता है और हमें सफलता की ओर ले जा सकता है। इस कहानी के समापन के साथ हर प्राणी ने जादूगरी जंगल के साथ अपना अद्वितीय सफर संपन्न किया। सपनों की खोज में उन्होंने सामूहिकता, साहस और संयम का महत्व अनुभव किया। जब वे अंतिम चुनौती को पार करके जादूगरी परिसर में पहुँचे तो उन्होंने देखा कि सपनों को साकार करने का अद्भुत शक्ति उनके अंदर ही था। इस सफर ने उन्हें सिखाया कि मिलकर काम करने, समर्थन करने और साझेदारी करने से हर मुश्किल को पार किया जा सकता है। जादूगरी जंगल की कहानी हमें यह याद दिलाती है कि सपनों को पूरा करने के लिए हमें अपने विशेष गुणों का समायोजन करके एक साथ काम करना चाहिए। यह एक उत्साहवर्धक और प्रेरणादायक कहानी है जो हमें साझेदारी, समर्थन और समाधान की महत्वपूर्णता का अनुभव कराती है। इस समापन के साथ हम इस कहानी के साथ एक प्रेरणादायक संदेश लेकर अपने जीवन में एक नई ऊर्जा और संवेदनशीलता के साथ आगे बढ़ सकते हैं।